हलो दोस्तों कैसा आप लोग मिरा नोवर रोजा कना आप देखे रहें ठीक बॉक्त दोस्तों मंडे सुरू हो गिया लेकिन हम सब घर में है तो क्या कर सकते हैं लेकिन टेक नियूस आप तक जरूर पाचाएंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो पहले बात करते हैं दोस्तों अगर आप यूटूबर वगरा है या फोटो एडिट वगरा करते हैं तो फोटो को किस तरह क्रॉप करें और बैक्ग्राउंड कैसे चेंज करें उस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है बहुत ही छोटा सा है जाके देख सकते हैं काड मैं अब लेवल है देयर करें चलिए दोस्तों बात करते हैं जितने भी लाइव इस्ट्रीम सर्विस है जैसे नेट्फलेक्स आमेज़ोन और भी दूसरी है तो उन्होंने ये कहा है कि लोग घर पे है तो ज्यादा डेटा कंज्यूम करते हैं जिसकी वज़ा से दोस्तों यह होता है कि सब को प सकते हैं इस तरह ही फसलेटी आ चुकी है दोस्तों क्या फेक मैसेज कहां सा आया है कैसे आया है यह फेक है सच है सब कुछ पता चलियागा इस तरह कुछ देखने में लग रहा है दोस्तों स्क्रीन में आप देख सकते हैं यह बहुत ही जल्दी हमें देखने को मिलेगा दोस दोस्टो सेटव बॉक्स लाइव इस्ट्रीम सर्विस को दोस्टो लॉंच किया था जो लॉइटी एक्ट McM टीवे सर्विस जो होता है दोस्टो उसकी प्राइज जो थी 4,499 रुपै है लेकिन u instruments पैक अभी उन्होंने लॉण्च कर दिया है जो दोसो रुपैय पर महीने के हि जादा उठा सकते दोस्तों का रिचार्ज करागे वैसे घर में है तो चेक कर लिए कि क्या होगा क्या किस तरह होगा सब कुछ आपको पता चलिया चलिए दोस्तों बात करते हैं शौमी के तरफ से एक बड़ी खबर आ रही है दोस्तों कि 31 मार्च को जो उसका फोन लॉंच होन सब कल दोस्तों लॉंच होगा और उनका प्यूरिफायर और टीवी भी लॉंच होने वाला है जो 70 इंच का होगा और रेट्मिक 830 प्रो का दोस्तों कुछ प्राइस वगएरा लिक आ गई है दोस्तों कुछ बॉक्स वगएरा देखने को मिल रहा है जैसा बताया जार है कि 3699 में मिल रहा है 37,000, 38,000 में ये फोन लॉंच होगा जब ही आएगा तो इसकी सारी डिटेल देंगे है वहीं दोस्तों ऐसा बताया जारा है कि इसका जो ब्लुटूथ होगा वो बहुत ही जबर्जस होगा 500 मीटर के एरिया को दोस्तों कवर करेगा जो 5.1 चैनल पर आधारी थ है दोस्तों तो इस तरह ही कुछ खबर आ रही है स्नाइपड़गन 865 प्रोसेसर के साथ आएगा 30X हाइब्रीड जूम के साथ ही आएगा दोस्तों क्योंकि इसमें सोनी का IMX 686 वाला सिंसर है जो 64 मेगा पिक्सल का होगा 3X ऑप्टिकल जूम वगरा होने के उमीद है कुछ फोटो वगरा आई है जो आप स्क्रीन में देख सकते हैं वहीं अभी अभी मलेशिया में Redmi Note 9S का दोस्तों लांच इवेंट चल रहा है वहीं दोस्तों 48 मेगा पिक्सल का कैमरा वगरा इसमें है अब इसकी स्पेसिफिकेशन कल बताएं या फिर इंस्टाग्राम और फेस्ब के 70 इंच का टीवी लांच होने वाला है अब इसकी प्राइस क्या होगी जब यह आएगा तो इसकी सारी डिटेल देंगे चलिए दो बात करते हैं रियल्मी की तो रियल्मी का नर्जो 10 और अर्जो 10 ये दोस्तो 26 मार्च को लांच होने वाला है इसकी स्पेसिफिकेशन वग इसकी स्पेसिफिकेशन आ गई है लियो जी प्रोसेसर के साथ हो आएगा दोस्तो 16 मेगा पिक्सल का फ्रेंट कैमरा और तालीस आट दो दो का दोस्तो काड कैमरा होने वाला 5000 मिलियंपेर के बैटरी 3GB रंग 4GB इंटरनल मीमोरी के साथ आता है फार्स चार्जिंग वगरा न दो का दोस्तो ट्रिपल रेर कैमरा होने वाला है 3GB रंग 32GB इंटरनल मेमोरी के साथ आगा 5000 मिलियंपेर के बैटरी इसमें दीख रहा और एक रूमर्स आ रही है कि रेल्मी 6i भी लाउंच होने वाला है दोस्तो इसमें भी हिलियो जी एटी का प्रोसेसर होने वाला कैमरा से वीडियो को लाइक कर दीजा और नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए चलिए दोस्तों बात करते हैं Vivo V19 की तो यह दोस्तों 3 अपरिल को इंडिया में लाउंच होने वाला है लेकिन इसकी डिजाइन वागेरा आ गई है अब देख सकते हैं गूल सा दिख रहा है दोस्तों 31 मार्च को यह चैनल में लाउंच होगा इंडिया में देखिए कब तक आएगा वहीं दोस्तों जो सिच्वेशन चल रहा है उसे हिसाब से दोस्तों सैंसन ने अपना जो पनी है उसे कुछ दिन के लिए बंद कर दिया दोस्तों इस तरह कुछ खबर आ रहे है करमचारी अपने घर पे ही है कहीं गुमने वगरा भी कैसे जाए दोस्तों जो सिच्वेशन चल रहा है दोस्तों बात करते हैं आज सैंसन के दो फोन दोस्तों टेना में लिश्ट हुआ सैंसन गेलेक्सी A71 5G इसमें दोस्तों 4370 प्रोसेसर और वही दोस्तों बात करते है इसमें इसकी वाई-फाई सेटिफिकेशन वगरा मिल चुकी है और इसकी गीक बेंच इसकोर भी बाहरा आ गई है यह सिंगल कोर जो है 3078 और Multicore जो है 7346 है तरह का कुछ है दोस्तों आपको क्या लगता है कि ये किस तरह का होगा वहीं दोस्तों बात करते हैं Samsung Galaxy A51 5G अलब विरियंट ये भी टीना में लिश्ट हो गया दोस्तों Exynos 980 प्रोसेसर के साथ आएगा 64 Megapixel का कैमरा इसमें भी होने वाला है 560 Megapixel का सेलफी कैमरा होने वाला है Fast Charging 25 Watt का दिख रहा है दोस्तों आप देखिए ये किस तरह का होगा वहीं दोस्तों बात करते हैं अब Huawei के तो Huawei का P40, P40 Pro 26 March को दोस्तों चैना में लॉंच होने वाला बहुत ही जवर्जस फोन है दोस्तों इसकी कुछ इमेज वगरा आई है मतलब इससे जो फोटो किचा गिया है उसकी कुछ इमेज वगरा आई है आप जानते दोस्तों कि ये फोन जो होता है camera centric phone होता है तो आप देख सकते स्क्रीन में इस तरह का कुछ इमेज है जो बहुत ही जवर्जस लग रहा है ऐसा बता है जा रहा है के हुआवी पीफोटी के जो है दोस्तों ट्रिपल रेयर कैमरा पर आएगा जो पचास सोला और आट मेगा पिक्सल का होगा दोस्तों बहुत ही जवर्जस होगा इसमें ठटी एक जूम होने वाला है 32 मेगा पिक्सल के सेल्फी कैमरा के रण 990 का प्रोसेसर होने वाला आरती अटी सों मिलियंप्यर की बैटरी होने वाली है और पी फोर्टी प्रहों में दोस्तों कौड कैमरा होने वाला है अब देखिये यह किस तरह का होगा वही दोस्तों गुआवी का लुवर्जस सेवन और नेवर्स 7 Pro टीना में लिश्ट हो गया दोस्तों, बहुत ही जबर्जस फोन लग रहा, 40W का फार्स चार्जिंग, 3C सार्टिफिकेशन इसे मिल चुका है दोस्तों, बहुत ही जल्दी ये देखनों को मिलेगा, और उसी के साथ ऐसा बता है, जा रहा कि एक 7SE भी आएगा दोस्तों, जिसमें 64MP का कैमरा होने वाला है, और ये भी बता है जा रहा कि 22.5W का दोस्तों इसमें चार्जिंग होने वाला है, और ये किरन 825G अलब वेरियंट होने वाला है, मतलब सस्ता फोन होने वाला है, जब य याएगा तो इसकी सारी details देगे, वहीं दोस्तों, बात करते हैं, Oppo Find X Pro की दोस्तों तो इसका gray edition बहुत ही जल्दी अटरी मप्लेबल होने वाला जोотри लेना चाथे तो ले सकते हैं, बात करते हैं, dwaatकते हैं, एक दोस्तों फोन 10 और में लिस्ट हो गिया है, जिसلبट जारा की जिसका code आया है PDAM10 अब यह जो phone है दोस्तों इसमें ऐसा बता जारा कि 4880 मिलियम्पेर की battery है जो entry level का phone हो सकता है या mid range का phone हो सकता है दोस्तों 12 MP, 8 MP, 2 MP, 2 MP, 2 MP, 4 MP, 8 MP का और 8 MP का selfie camera होने वाला है दोस्तों जब यह phone आगा तो आपको सारी detail देंगे वहीं दोस्तों जलिए दोस्तों बात काता है OPPO Reno S2 की तो इसकी कुछ lab images वगर आगए है टीना में लिष्ट हो गया है OnePlus 7T की जैसा ही दिखते है दोस्तों ऐसा बताया जारा है 31 March को इसका iPhone 9 या SE 2 यह launch हो सकता है दोस्तों आप देखिए यह आएगा या नहीं आएगा वो तो बात की बात है वहीं दोस्तों बात करते हैं Motorola का G8 Power Lite दोस्तों इसमें 5000 MP की बैटरी होने वाली है हिलियो P35 का प्रोसेसर होने वाला है 15,000 इसकी प्राइज होने वाली है इस प्राइज में हमें खरीदने का इंट्रेश नहीं है दोस्तों तो इस तरह का कुछ है चलिए दोस्तों टेक न्यूज होती है कर दोस्तों प्राइब कर दोस्तों आपके लेबाई